Hey guys, welcome back to my channel. तो गाइस आज मैं आपके साथ ऐसी रेमेडी शेयर करनी हूँ जिससे आपके बालों की जो भी समस्या है ना वो ख़त्म हो जाएगी। आपके बाल एज से पहले ही, ये समस्या इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कि एज से पहले ही बाल वाइट होने की हर, यानी अब तो बच्चे भी जो है ना उनके बाल वाइट होना स्टार्ट हो गए हैं। बड़े तो इनकी एज, जिनकी एज हो जाती है उनके तो होते ही हैं, बट अभी छोटे बच्चों के भी बाल हैं वो वाइट होना स्टार्ट हो गए हैं। बट हम लोग उनकी केयर नहीं करते या बहुत से रीज़न ऐसे होते हैं जिससे हमारे बाल वाइट होना स्टार्ट हो जाते हैं। Dandruff बहुत ज़्यादा हो जाता है बालों में, दो में बाल लड़कियों के इतने ज़्यादा हो जाते हैं कि हम लोगों को बार बार में बाल कटवाने पड़ते हैं और बढ़ भी नहीं पाते इसलिए, और शाइनिंग होती है ना बालों की वो चली जाती है। तो आज मैं आपके साथ ऐसी रेमेडी शेयर करने वाली हूँ कि आप इसको एक दिन लगाओगे एंड वीक के अंदर आप इसको डेली लगाओगे तो रिजल्ट है वो वीक के अंदर आपको दिखाई देने लग जाएगा। आप अपने बालों को जब देखोगे, जब आपने रेमेडी यूज़ नहीं की थी एंड यूज़ की थी उसके बाद में जो रिज़ल्ट देखोगे ना, मुझे खुद कमेंट करके बताओगे। एंड मैं आपको बताऊंगी इसको किस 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 तरीके से इसको यूज़ करना है, कब कब यूज़ करना है। तो वीडियो को स्किप बिल्कुल ना करें। तो यहाँ लिया है चाय पत्ती। चाय पत्ती आपको भी पता है हर घर में आसानी से मिल जाती है। एंड गाइज मैं आपको एक चीज़ बता देती हूँ कि मैं जो रेमेडी इसके अंदर यूज़ करूँगी, जो चीज़ें वो घर में आपके पास अवेलेबल हो जाएंगी, बाहर से आपको कुछ भी चीज़ लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इतनी मैं गारंटी से आपको बता देती हूँ क्योंकि कई कई क्या कई कई बार होता है कि हमारे घर में वो चीज़ नहीं मिल पाती, हम लोग इसलिए वो रेमेडी नहीं बना पाते हैं। बट ये ऐसी है जो नेचुरल तरीके से आपकी इसकी आपकी जो बाल है ना उसको ग्रोथ करवाएगी। तो यहाँ आपको पता है चाय पत्ती एक ब्यूटी टिप का काम करती है, इतनी ज़्यादा यूज़फुल होती है कि अपने बालों में लगाओगे तो आपके बालों की जो भी समस्या है ना वो ख़त्म हो जाएंगी। घर में रखी रहती है पर पता नहीं होता किस तरीके से यूज़ करना है, वो तरीका मैं बताऊंगी। यहाँ लिया है तेज़ पत्ता। तेज़ पत्ता हम लोग जब सब्जी छूटते हैं ना उस समय यूज़ लेते हैं। तो अब आपको इसको बालों में लगा के अपने बालों को नेचुरल तरीके से आप शाइनिंग कर सकते हो। जो कलर आता है ना बालों का, जो हम लोग ब्राउन ब्राउन से बाल हो जाते हैं, यानी वाइट से ज़्यादा हो जाते हैं, तो आपके बाल जो कलर नहीं देते ना, आपके बाल शाइनिंग नहीं करते, वो लगाने के बाद शाइनिंग करेंगे। यहाँ लिया है लहसुन। लहसुन का क्या काम होता है, हमारे बालों में जो जड़ों को मजबूत बनाने का काम होता है ना, वो लहसुन का होता है। बट ये भी घर में रखा रहता है पर हम लोगों को बिल्कुल पता नहीं चलता। यहाँ लिया है मैंने बाउल। एंड बाउल के अंदर डालेंगे चाय पत्ती। चाय पत्ती तो हमारे बालों की एक तरीके से जान होती है। जो महंगे से महंगा प्रोडक्ट आप यूज़ करते हो ना, उसको छोड़ के एक बार चाय पत्ती का यूज़ अपने बालों में करके देखिए, वीक में जो रिजल्ट दिखेगा ना, आप मुझे खुद कमेंट करके बताओगे कि मैं इसको खुद यूज़ करती हूँ, खुद क्या मेरी पूरी फैमिली इसको यूज़ करती है। इतनी आसान तरीके से इसका यूज़ करते हैं और इसका रिजल्ट है ना वो बहुत बेहतरीन मिलता है। इस तरीके से तेज़ पत्ता डाल देंगे, चाय पत्ती डाल देंगे। चाय पत्ती की यहाँ दो चम्मच यूज़ किए, ऐसा नहीं कि जो कटोरी दिखाई थी उसको पूरी को डाल देना है। यहाँ डालेंगे लहसुन, क्योंकि चाय पत्ती भी हमें इतनी भी ज़्यादा यूज़ नहीं करनी है। आपके बाल जितने अकॉर्डिंग जितने लंबे हैं ना उस अकॉर्डिंग आपको लेनी है चाय पत्ती। ज़्यादा लंबे हैं तो एक चम्मच एक्स्ट्रा ले लें। एंड पानी देख सकते हैं यहाँ मैंने एक गिलास ही डाला है, बड़ा वाला थोड़ा गिलास है ना वो वाला डाला था। ऐसा नहीं कि आपने चाय पत्ती डाल दी दो चम्मच एंड पानी डाल दिया दो से तीन कप यानी गिलास, तो ऐसा नहीं करना है। हमें इसके अंदर पानी केवल एक गल एक ही गिलास ही डालना है। इस तरीके से गैस ऑन कर दिए, गैस के ऊपर ये तीनों चीज़ें चढ़ा दी हैं। इसके जो पोषक तत्व है ना वो हमें पानी के अंदर निकालना है, इसलिए हम लोग इसको उबालने देंगे।
इस तरीके से इसको अच्छे से उकाल दिला देंगे। इसको उकाल दिलाने में पता कितना टाइम लगता है? इसको चार से पाँच मिनट लगते हैं। अगर फुल फ्लेम पे गैस है ना तो इसको एक से दो मिनट लगते हैं उकाल दिलाने में। इस तरीके से मेरे को तो एक से दो मिनट लगे थे इसको उकाल दिलाने में। इस तरीके से देख सकते हैं जो इस कड़ी पत्ते का जो भी पोषक तत्व है, जो चाय पत्ती के जो भी पोषक तत्व हैं, एंड लहसुन डाला था, लहसुन की केवल एक कली डालनी है आपको भी, इतना ही डालना है। ऐसा नहीं कि पूरी जो पोथी होती है लहसुन की वही डाल दे, नहीं, एक यानी कि एक कली ही इसके अंदर ना इसकी लहसुन की डालनी है। इस तरीके से तीनों चीज़ें अच्छे से यानी कि पोषक तत्व इसके सारे पानी के अंदर मिल चुके हैं। एंड यहाँ लिया है मैंने बाउल। एंड मैं आपको एक चीज़ बता देती हूँ, मैंने इसको थोड़ा ठंडा किया था एंड उसके बाद में हम इसको छानेंगे। ऐसा नहीं कि आप गरम गरम ही बालों में लगा लिए, नहीं, बालों में गरम गरम बिल्कुल नहीं लगाना है। पता है कई कई बार बहुत लोगों को जल्दी होती है तो वो लोग इसको जल्दी यानी कि बालों में लगा लेते हैं। एंड पता क्या होता है, बालों में हम लोग इसको लगा भी लेते हैं गरम गरम को, हमारे बाल जो डैमेज नहीं भी होते हैं ना वो भी होना स्टार्ट हो जाते हैं। इससे पहले ही वाइट जो बाल हम लोग जो रेमेडी बना रहे हैं वाइट बालों को यानी कि ब्लैक करने की, अगर आप इसको गरम गरम लगा लोगे तो आपके बाल बहुत ज़्यादा डैमेज होना स्टार्ट हो जाएंगे। अगर इससे पहले भी जो मैंने रेमेडी बताई थी इसको गरम बिल्कुल यूज़ नहीं करना और इसको भी नहीं करना। यहाँ डाला है कॉफ़ी पाउडर। कॉफ़ी पाउडर मैं आपको बता देती हूँ किस काम में यूज़ करेंगे हम इसको। आप डाई लगाते हो ना बालों में तो आप आज से डाई लगाना बंद कर दोगे, क्योंकि ये एकदम डाई का काम करेगी और नेचुरल तरीके से करेगी। आपके बाल बहुत ज़्यादा किसी किसी के यानी कि बाल हैं वो हल्के हल्के यानी एक से दो बाल ही आना स्टार्ट होते हैं बालों में, यानी कि वाइट वाले बाल। बट हम क्या करते हैं, एक दो बालों को छुपाने के लिए डाई का यूज़ कर लेते हैं। नहीं, हमें ऐसा बिल्कुल नहीं करना है, इसलिए मैंने आपके साथ ये रेमेडी शेयर की है। इस तरीके से नारियल का तेल डालेंगे। नारियल का तेल क्या करता है कि हमारे बाल रूखे बेजान से हो जाते हैं, इसलिए हमारे बाल ग्रोथ नहीं कर पाते, ना हमारे बाल हैं वो ब्लैक हो पाते हैं, इसलिए यहाँ नारियल का यूज़ करेंगे। आपको जब इस तरीके से ये जो मैंने रेमेडी बताई है ना, जो बिना कॉफ़ी वाली है, इसको आप स्टोर करके रख सकते हैं। एंड जब आप इसको यूज़ कर रहे हो ना स्टोर वाली यानी कि जो रेमेडी को, उसके बाद में हमें कॉफ़ी डालना है, इंस्टेंट कॉफ़ी डा कॉफ़ी डालना है हमें। जब आप यूज़ करें तभी कॉफ़ी डालें इसके अंदर। इस तरीके से मैं अब इसको यूज़ करूँगी, इसलिए मैंने इसके अंदर कॉफ़ी यूज़ की है। एंड इस तरीके से देख सकते हैं जो हम लोगों ने नारियल का तेल डाला था उसको तो हम लोग स्टोर कर के रख सकते हैं फ्रिज में। यहाँ हम डालेंगे इस, इस तरीके से कॉटन को डाल के, हमें बालों में भी कॉटन को ही यूज़ करना है। इस तरीके से अच्छे से पहले इसको दो मिनट तक अच्छे से डाल दें। एंड उसके बाद में जहाँ जहाँ आपके बाल ब्लैक हैं या काल यानी कि वाइट हैं, जितने भी बाल वाइट और ब्लैक हैं वहीं इस तरीके से जड़ों में इस तरीके से आप इसकी नरिशिंग कर सकते हो, मतलब इसको लगा सकते हो। एंड ये आप स्टोर करके रख सकते हो एक वीक के लिए। तो गाइस आपको रेमेडी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो आज के लिए इतना ही।